नमस्कार, राशि चक्र में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं आज का दिन आपका कैसा बीतेगा। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 10 अक्टूबर 2023 दिन मंगलवार, अश्विन मास चल रहा है, कृष्ण पक्ष है, एकादशी तिथि रहेगी दोपहर तीन बजकर आठ मिनट तक, फिर द्वादशी तिथि शुरू हो जाएगी। मघा नक्षत्र है। चंद्रमा सिंह राशि में गोचर कर रहे हैं। भगवान सूर्य कन्या राशि में विराजमान है। आज अभिजीत मुहूर्त का समय होगा सुबह ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर इकतीस मिनट तक। राहु काल का समय होगा दोपहर तीन बजकर तीन मिनट से चार बजकर तीस मिनट तक। दिशा शूल है उत्तर दिशा। चलिए शुरू करते हैं आपका राशिफल। सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वालों की योजनाएं सफल होंगी। मेहनत का अच्छा फल मिलेगा। आपके खर्चों में बढ़ोतरी होगी। किसी न किसी काम में आज व्यस्त रहेंगे। शुभ रंग लाल। उपाय, किसी गरीब को फल दान करें। वृष राशि, परिवार की समस्या हल होगी। काम में तेजी आएगी। सुख सुविधाएं बढ़ेंगी। लोगों से मतभेद हो सकता है। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। मिथुन राशि, भाग्य का सपोर्ट मिलेगा। लंबी दूरी की यात्रा से लाभ होगा। कहीं दूर से कोई अच्छा ऑफर प्राप्त होगा। अनजान लोगों से मीटिंग होगी। शुभ रंग हरा। उपाय, गौ माता को हरा चारा खिलाएं। कर्क राशि, कर्क राशि वालों के खर्चे बढ़ेंगे। सेहत के मामले में ध्यान देना होगा। किसी बात को लेकर टेंशन रहेगी। नौकरी में परिवर्तन का विचार बनेगा। शुभ रंग क्रीम। उपाय, गायत्री मंत्र का 108 बार जाप करें। सिंह राशि, रुके हुए काम बनेंगे। यात्रा से लाभ का योग है। तेजी से काम करने का समय है। आपका सम्मान और बढ़ेगा। शुभ रंग लाल। उपाय, किसी गरीब को आटे का दान करें। कन्या राशि, प्रॉपर्टी से लाभ का योग है। परिवार को समय देने की जरूरत है। हर काम सोच समझकर करना होगा। धन लाभ के रास्ते खुलेंगे। शुभ रंग हल्का हरा। उपाय, भगवान गणेश की आरती करें।
तुला राशि। तुला राशि वालों की नेतृत्व क्षमता बढ़ेगी। पूरे उत्साह से आप काम करेंगे। मित्रों से मदद प्राप्त होगी। किसी से मतभेद ना बढ़ने दें। शुभ रंग बादामी। उपाय, किसी गरीब को फल का दान करें। वृश्चिक राशि। परिवार की परेशानियों पर ध्यान देने का समय है। भावनाओं में बहकर फैसला करने से बचें। काम करने का तरीका बदलेंगे तो लाभ होगा। अचानक धन लाभ के अवसर आपको मिलेंगे। शुभ रंग सिंदूरी कलर। उपाय, हनुमान चालीसा का पाठ करें। धनु राशि। पूरी प्लानिंग से काम करने का समय है। शिक्षा से जुड़े हुए लोगों को लाभ होगा। करियर के क्षेत्र में स्थिति बेहतर होगी। विदेश से संबंधित काम बनेंगे। शुभ रंग केसरिया। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। मकर राशि। आज किसी से उलझने से बचें। नेगेटिव विचारों को हावी ना होने दें। कामकाज में सावधानी बरतना होगा। आपके खर्चे अचानक बढ़ेंगे। शुभ रंग हल्का नीला। उपाय, भगवान गणेश की आरती करें। कुंभ राशि। आपकी कार्यक्षमता बढ़ेगी। करियर को आगे बढ़ाने का समय है। अहंकार का भाव ना बढ़ने दें। लोगों के कहने पर विचार ना बदलें। शुभ रंग हल्का हरा। उपाय, गौ माता को हरा चारा खिलाएं। मीन राशि। कहीं दूर से अच्छी खबर मिलेगी। रिश्तेदारों से मतभेद हो सकता है। किसी काम में आप व्यस्त रहेंगे। उच्च प्रतिष्ठित लोगों से संपर्क बनेंगे। शुभ रंग गोल्डन। उपाय, गायत्री मंत्र का 108 बार जाप करें। राशि चक्र में आज बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।